पाड़्छे सर्वनाम प्रोनाउन जूही ने जूही की मा को बताया कि आज जूही की अध्यापिका ने जूही की प्रशनसा की है क्योंकि जूही कक्षा में प्रत्थम आई है जूही की जगा अपनी उसकी वह शब्दों का प्रयोग हुआ है ये शब्द सर्वनाम है सर्वनाम यानि सबका नाम इस प्रकार जो शब्द नाम संग्या की जगा प्रयोग तो होकर संग्या का ही कारे करते हैं उन्हें सर्वनाम कहते हैं सर्वनाम के भीद प्रयोग के आधार पर सर्वनाम शब्दों के छे भीद है पुरुषवाचक, निश्यवाचक, अनिश्यवाचक, प्रेश्णवाचक, संबन्धवाचक, निजवाचक पुरुषवाचक सर्वनाम जो सर्वनाम शब्द वक्ता के द्वारा अपने लिए सुनने वाले के लिए या अज्य किसी अनुपस्तित व्यक्ति के लिए प्रयोग किये जाते हैं वे पुरुष वाचक सर्वनाम कहलाते हैं जैसे अपने लिए मैं, हम, मेरा, मुझे, हमें आदी, श्रोता के लिए तू, तुम, आप, तुम्हें, आपका आदी, किसी अन्य अनुपस्थित व्यक्ति के लिए वह, वे, उसे, उन्हें आदी, अपने लिए मैं खेलता हूँ, हम पढ़ते हैं, सुनने वाले या श्रोता के लिए, हाँ, तुम अच्छा खेलते हो, आप सब भी चलो, अन्य व्यक्ति के लिए, वह, पढ़ रहा है, वे भी, पढ़ रहे हैं निश्चे वाचक सर्वनाम जिन सर्वनाम शब्दों से किसी निश्यत वस्तू या व्यक्ति का बोध नहीं होता, वे अनिश्य वाचक सर्वनाम कहलाते हैं जैसे देखो कोई बाहर है, खाने के लिए कुछ ले आईए प्रश्ण वाचक सर्वनाम जब किसी वस्तु या व्यक्ति के बारे में मन में प्रश्ण उठते हैं कि वह व्यक्ति कौन है या वह वस्तु क्या है तब उस व्यक्ति या वस्तु के नाम के स्थान पर जिन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग किया जाता है वे प्रश्ण वाचक सर्वनाम कहलाते है हिंदी में क्या वस्तु के लिए तथा कौन व्यक्ति के लिए सर्वनाम प्रश्ण वाचक सर्वनाम के उदाहरण है दर्वाजे पर कौन था अध्यापिका के हाथ में क्या है संबंध वाचक सर्वनाम वे सर्वनाम पद जो वाक्य में दो उपवाक्यों को जोड़ने का काम करते हैं वे संबंध वाचक सर्वनाम कहलाते हैं जैसे जो सो जैसा वैसा जिसका उसका आदी जो बोएगा सो वह फल खाएगा जिसकी लाठी उसकी भैस जिस सर्वनाम का प्रयोग वक्ता वाक्य के करता के लिए करता है वह निजवाचक सर्वनाम कहलाता है जैसे स्वयं, खुद, अपने आप आदी यह सारा काम मैंने खुद किया है तुम अपना काम स्वयं करना एक बार फिर से वे शब्द जो संग्या के स्थान पर आकर संग्या का ही कारे करते हैं सर्वनाम कहलाते हैं सर्वनाम के छे भेधें पुरुश वाचक मैं तुम वह निश्य वाचक यह वह अनिश्य वाचक कोई कुछ प्रश्न वाचक कौन क्या संबंध वाचक जिसका उसका निजवाचक खुद स्वयम